पश्चिमी यूपी के 11 जिलों में आज पहले चरण का मतदान संपन्न हो गया है और मैं इस समय केंद्रीय मंत्री Sanjeev Balyan जी के साथ हूँ और मतदान के बाद उनका क्या किस तरह का वैल्यूएशन निकल कर आ रहा है, क्या उनके समर्थक और उनके वोटर उनको बता रहे हैं, जो इनपुट एक राजनीति का एक मैकेनिज्म होता है इनपुट लेने का, तो उसी पर बात करते हैं। संजीव जी, आज बड़ा टफ इलेक्शन माना जा रहा था, तो जो इलेक्शन आज हुआ है तो उसकी नेचर से आपको क्या लगा, वाकई बहुत टफ था या ऐसी ही चर्चा हो रही?
देखिए, चुनाव हमेशा टफ होते हैं, ये तो रिजल्ट बाद में बताता है। 2017 का चुनाव मेरे याद है, इसी तरह का चुनाव था, हमें नहीं पता था हम कौन कौन सी सीट जीतेंगे, और जब खुला पिटारा तो सारी सीट आ गई। क्योंकि एक बहुत बड़ा तबका साइलेंट वोटर होता है, उस वो साइलेंट वोटर आप पोलिंग वाले दिन जज कर लेते हैं, लेकिन उसका एंड रिजल्ट पता लगता है काउंटिंग में। और वो ज़्यादातर साइलेंट वोटर हमेशा भारतीय जनता पार्टी के साथ मिला। जैसे महिला मतदाता हैं, हमें हमेशा महिला मतदाता ज़्यादा मिलती है। आज भी मेरा अपना एनालिसिस ये है कि यंग जनरेशन जो लड़कियां हैं, महिलाएं हैं, उनका वोटिंग परसेंटेज भारतीय जनता पार्टी को ज़्यादा मिला है। तो 2017 जैसा माहौल दिखाई देता है। बल्कि मैं तो कहूँगा कि मुझे लगता है शायद वोटिंग परसेंटेज में हम 2017 से आगे निकल सकते हैं।
अभी जो मतलब ट्रेंड आ रहा है, आपको जो फीडबैक अपने समर्थकों के, कार्यकर्ताओं के, पार्टी कैडर से मिला है, तो जो मुजफ्फरनगर की छः सीटें हैं, तो मतलब मोटे तौर पे उनको किस तरह से आप देख रहे हैं, क्या नतीजे उनके हो सकते हैं? मतलब हालांकि एक हाइपोथेटिकल चीज़ है, लेकिन फिर भी एक विश्लेषण होता है।
देखिए, मैं सीट वाइज विश्लेषण आपके उस पर बताऊँ वो ठीक बात भी नहीं है, लेकिन मुझे अच्छा लग रहा है हम जीत के जाएंगे। बताया ना, 2017 जैसा ही माहौल है, बिल्कुल एग्जैक्ट नहीं बता सकता, लेकिन पूरे पश्चिम का जो आज मैं और जितने भी आसपास के ज़िले हैं, मेरी सब में ही बात हुई है करीब करीब, तो मोर और लेस सबका आकलन यही है कि अच्छी मेजोरिटी के साथ हम यहाँ से पश्चिम Uttar Pradesh से जीत के जाएंगे और ये खुशबू पूरब तक पहुँचेंगे हमारे पश्चिम की जीत की।
हाँ, लोग कह रहे थे कि भाई जो पहले चरण में जो भी मतदान होगा उसका असर बाद तक जाएगा, गठबंधन का किसान आंदोलन और ये सब उनकी पृष्ठभूमि में बहुत सारी चीज़ें कही जा रही थी। किसान आंदोलन का कितना फ़र्क आज आपने देखा होगा वोटिंग से, आपको क्या लग रहा है उसके ट्रेंड?
ऐसे बहुत से वोटर मिले जिन्होंने भारतीय जनता पार्टी को वोट दिए, जो किसान आंदोलन में वहाँ थे। जब बिल वापस हुआ तो देखिए, अगर ज़मीन पर देखें तो किसान आंदोलन का तीनों बिलों का हमसे मतलब नहीं था। हमारे पास मंडी के नाम पर गुड़ मंडी है सिर्फ। ये भावनात्मक लगाव हमारा और हरियाणा पंजाब का है कि एक को कांटा चुभता है, दूसरे को दर्द होता है, इसलिए आंदोलन था। जब वो बिल वापस हुए तो जो रियल इश्यूज़ हैं उन पर बात होनी शुरू हो गई और विपक्ष उसी में उलझा रहा। विपक्ष के पास किसान आंदोलन के अलावा कहने के लिए कुछ नहीं था, वो बार बार उसी को कैसेट को चलाते रहे चलाते रहे। हम जनता के बीच में अपने काम लेके गए और कहीं ना कहीं बहुत से लोगों ने आज ये कहा कि हाँ, कानून व्यवस्था बहुत बेहतर हुई है, मैं इस नाम पे वोट दे रहा हूँ, कोई सड़कों के नाम पे वोट दे रहा है, कोई योगी जी के नाम पे दे रहा है। बहुत सी जनता आज भी ऐसी जो मोदी जी को वोट देती है। गांव की मेरी बुजुर्ग महिलाएं थी, बहुत थी कि हम तो मोदी को वोट देंगे। तो बहुत से फैक्टर्स हैं कि जिन पर हुआ है, लेकिन चुनाव मुझे लगता है कि डेवलपमेंट के इश्यूज़ हैं उन पर आया एंड लॉ एंड ऑर्डर, इन पर आया चुनाव।
संजीव जी, एक आ, मतलब हर सोसाइटी में एक चीज़ देखने को मिल रही थी, अनएम्प्लॉयमेंट।
महंगाई, तो ये सारी चीज़ें भी लोगों को प्रभावित कर रही थी कि जो आज जो पहला चरण था इसमें क्या इनका भी कोई साया मतदान पर पड़ा है?
देखिए, अनएम्प्लॉयमेंट के बारे में बात होती है और वो इशू है, चूँकि हमारे यहाँ तो इसलिए भी इशू है कि दो साल से फौज की भर्तियाँ नहीं हो पाई, कोरोना की वजह से भर्ती रुकी है। और हमारा गांव का एक बहुत बड़ा तबका युवाओं का ऐसा है कि जिसका उद्देश्य देश की रक्षा के लिए फौज में जाना या पुलिस में जाना होता है हमारे यहाँ ग्रामीण क्षेत्र में, तो ये मुद्दा है। लेकिन युवा भी समझते हैं कि दो साल से जो कोरोना की स्थिति रही है, और सबसे बड़ी बात है कि पश्चिम Uttar Pradesh में नौकरी थी कहाँ साहब, प्राइवेट। सरकारी तो नौकरी अखिलेश के कार्यकाल से हमने ज़्यादा दी है, लेकिन प्राइवेट इसलिए नहीं थी कि इंडस्ट्री तो बंद हो चुकी थी यहाँ, पलायन हो चुका था यहाँ से। अब इंफ्रास्ट्रक्चर आया है, दोबारा इंडस्ट्री आने की शुरुआत है, और हमारी तो कोशिश ये है कि पश्चिम, हम दिल्ली के इतने पास हैं, हम दूसरी जगह नौकरी करने जाए तो भविष्य, देखिए बुनियादी चीज़ें ज़रूरी हैं हल करना पहले इंडस्ट्री को लाने के लिए। रोज़गार उसी से आएगा, रोज़गार सिर्फ सरकारी नौकरी को भरोसे बैठकर रोज़गार नहीं आ सकता। हमने बात युवाओं को समझाई भी और मुझे लगता है कि काफ़ी हद तक सकारात्मक इस बात का प्रभाव पड़ा है।
आज अनुराग जी को सुन रहा था मैं, अनुराग ठाकुर जी को, उनकी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस चल रही थी बुलंदशहर से, वो कह रहे थे कि हम जब सरकार हमारी दोबारा आने वाली है और गन्ने का भुगतान समय पर होगा और जो चौदह दिन में भुगतान चीनी मिलें नहीं देंगी तो उनके खिलाफ कार्रवाई होगी, तो इन पाँच साल में क्यों नहीं हुई?
देखिए, हमें बाईस हज़ार करोड़ रुपए फार्म में मिले थे बकाया। इन पाँच सालों में करीब पिछहत्तर प्रतिशत शुगर मिल ऐसी हैं, पचहत्तर से अस्सी, जो चौदह दिन में पेमेंट करती हैं। मेरे डिस्ट्रिक्ट में आठ शुगर मिल है, आठ में से सात का पेमेंट बिल्कुल समय पे है, मात्र एक शुगर मिल है जिसका पेमेंट डिले है। इसी तरह से पच्चीस प्रतिशत अभी शुगर मिल नहीं है, लेकिन इनके लिए पहले से कहा जाता रहा कि ब्याज दें। अच्छी बात यह है कि सड़क में पार्टी ने इस बार ये बात मान ली है कि चौदह दिन से ऊपर अगर पंद्रहवां दिन होगा तो उससे किसान को ब्याज मिलेगा, ये अच्छी बात है।
आज के मतदान में चूँकि ये तो गन्ना बेल्ट है, इसको हम शुगर बाउल भी कहते हैं वेस्टर्न यूपी वाला, और मुजफ्फरनगर तो खास तौर पे मुजफ्फरनगर और लखीमपुर खीरी का तो इनका तो कंपटीशन रहता है, कितना चीनी उत्पादन होना, कितना गन्ना उत्पादन होना, तो गन्ने की मिठास मतलब आज मतदान में घुल गई है।
हाँ, गुड़ जैसा मीठा मतदान था आज।
मतलब आपको लग रहा है कि फील गुड हो रहा है?
मैं खुश हूँ, जितना मेरा आकलन है कि मैं जितनी सोच रहा था उससे ज़्यादा आज वोट हमें मिली है, मुझे लगता है।
चलिए, तो हमारे साथ संजीव जी थे, तो Sanjeev Balyan जी, तो उन्हीं का दारोमदार था पूरा का पूरा यहाँ चुनाव की रणनीति और मुख्य योजनाकार भी भारतीय जनता पार्टी के वो उधर ही थे, और उनको फील गुड हो रहा है, उनको लगता है, उनके उत्साह को देखकर लगता है कि भारतीय जनता पार्टी आज पहले चरण में कुछ अच्छा करके गई है। अपने सहयोगी कैमरामैन निशांत चौहान के साथ ABP Ganga के लिए मुजफ्फरनगर से अजीत सिंह राठी।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।